हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? स्वागत है आपका इस छोटी सी वीडियो में जिसमें हम Rajasthan के कुछ महत्वपूर्ण जीके के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। Rajasthan के किस जिले में एक युद्ध संग्रहालय की स्थापना अगस्त 2015 में की गई? ऑप्शन ए है सीकर, ऑप्शन बी है जैसलमेर, ऑप्शन सी है जोधपुर और ऑप्शन डी है अजमेर। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है जैसलमेर में। जैसलमेर में एक युद्ध संग्रहालय की स्थापना अगस्त 2015 में की गई। क्यों की गई? यह भारतीय सेना की वीरता को प्रदर्शित करने के लिए। ठीक है, यह भारतीय सेना की जो वीरता है उसको प्रदर्शित करने के लिए जैसलमेर में एक युद्ध संग्रहालय की स्थापना की गई थी। यह जो संग्रहालय है जैसलमेर के सैन्य स्टेशन में व्यवस्थित किया गया। कहाँ पर? सैन्य स्टेशन में व्यवस्थित किया गया था। क्वेश्चन नंबर दो, महान गणितज्ञ ब्रह्मगुप्त का जन्म स्थान Rajasthan के किस जिले में हुआ? ऑप्शन ए है जालौर में, ऑप्शन बी है चूरू में, ऑप्शन सी है सीकर में और ऑप्शन डी है बीकानेर में। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है जालौर में। जालौर में ब्रह्मगुप्त जी का जन्म स्थान माना जाता है। यह फ्रेंड्स मीनमाल शहर के पाँच सौ अंठानवे ईस्वी में जालौर में इनका जन्म स्थान माना जाता है। अतः क्वेश्चन नंबर दूसरा का जो ऑप्शन होगा वो ए विकल्प राइट होगा, यानी जालौर में। क्वेश्चन नंबर तीन, Rajasthan का कौन सा शहर सौ द्वीपों का शहर कहलाता है? यानी कि Rajasthan को किस शहर को सौ द्वीपों का शहर कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए है डूंगरपुर, ऑप्शन नंबर बी है बांसवाड़ा, ऑप्शन नंबर सी है अजमेर और ऑप्शन नंबर डी है उदयपुर। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है बांसवाड़ा। बांसवाड़ा को सौ द्वीपों का शहर कहा जाता है। ठीक है, या इसे सौ टापुओं का शहर भी कहा जाता है। यह भारत के दक्षिण Rajasthan के बांसवाड़ा जिले का एक शहर है। इसे चेरापूंजी, चेरापूंजी नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फोर है, Rajasthan का कौन सा शहर सफेद शहर के नाम से जाना जाता है? यानी कि वो कौन सा शहर है जिसे सफेद शहर के नाम से जाना जाता है? पहला है मकराना, दूसरा है जयपुर, तीसरा है अजमेर और चौथा है उदयपुर।
तो फ्रेंड्स इसका आंसर है उदयपुर। उदयपुर में असंख्य झीलों तथा सुंदर वास्तुकला का घर है। ठीक है, वास्तुकला का घर है, इसलिए ये उदयपुर को सफेद शहर के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भंडदेवरा मंदिर किस जिले में स्थित है? यानी भंडदेवरा मंदिर किस जिले में स्थित है? जो भंडदेवरा मंदिर है वह भगवान शिव के लिए प्रसिद्ध है। तो ऑप्शन नंबर एक है बूंदी, ऑप्शन नंबर बी है बारा, ऑप्शन नंबर सी है कोटा और ऑप्शन नंबर डी है झालावाड़। फ्रेंड्स जो भंडदेवरा मंदिर है फ्रेंड्स बारह से 40 किलोमीटर दूर, 40 किलोमीटर दूर रामगढ़, रामगढ़ पहाड़ी पर एक बहुत ही प्यारा सा मंदिर है जिसे भंडदेवरा मंदिर के नाम से जाना जाता है। यह दसवीं सदी में इसका निर्माण किया गया था और यह भगवान शिव के लिए प्रसिद्ध है। अतः इसका आंसर क्या होगा? बारह। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सुनहरी कोठी कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए बूंदी में, ऑप्शन बी टोंक में, ऑप्शन सी जैसलमेर में और ऑप्शन डी झुंझुनू में। तो फ्रेंड्स जो सुनहरी कोठी है इसे शीश महल के नाम से भी जाना जाता है। इसे शीश महल के नाम से भी जाना जाता है। और इस जो शीश महल है इसकी सबसे बड़ी खास बात यह है इसकी जो दीवारें हैं, ये दीवार उस पर सोने का लेप लगाया गया था और इसमें हीरो तथा कांच की कलाकारी भी की गई थी। चौथे नवाब इब्राहिम लोदी खां के समय में यह जो सुनहरी कोठी है बन करके तैयार हुई थी और उस समय जो सोना था पंद्रह रुपया तोला था, ठीक है, और जो मजदूरी थी वह पंद्रह पैसे थी। अतः इसका आंसर क्या है? टोंक में। ठीक है फ्रेंड्स, इसका आंसर होगा टोंक में। क्वेश्चन नंबर सेवन, अमर सागर जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है जैसलमेर में, ऑप्शन नंबर बी है डूंगर में, ऑप्शन नंबर सी है उदयपुर में और ऑप्शन नंबर डी है टोंक में। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है जैसलमेर में। जैसलमेर में अमर सागर जैन मंदिर स्थित है। अमर सागर झील के निकट यह एक रमणीय स्थान है जहां जूना महल कहाँ पर स्थित है? ठीक है, पहला है जैसलमेर में, दूसरा है डूंगर में, तीसरा है अलवर में और चौथा है बांसवाड़ा में।
तो फ्रेंड्स तेरहवीं सदी में बना हुआ, ठीक है, यह एक पर्यटन स्थल है, ठीक है, और इसका निर्माण डूंगरपुर में हुआ था, ठीक है। प्रश्न नंबर नौ है, पुष्कर झील कितने घाटों से घिरी है? पहला ऑप्शन है 42 घाटों से, नंबर दो है 45 से, नंबर तीन है अंठावन से और नंबर चार है बावन से। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है 52, यानी जो पुष्कर झील है वह 52 घाटों से ये घिरी हुई है, ठीक है। यह माना जाता है कि इस झील का निर्माण ब्रह्मा जी ने किया है, ठीक है। यह झील अजमेर, अजमेर के पुष्कर में है, ठीक है। और यही कारण है कि इस झील के किनारे मतलब निकट ही ब्रह्मा जी का मंदिर भी है। अगला क्वेश्चन है, मूसी महारानी की छतरी कहाँ पर स्थित है? पहला ऑप्शन है जैसलमेर में, दूसरा ऑप्शन है अलवर में, तीसरा ऑप्शन है जयपुर में और चौथा ऑप्शन है जोधपुर में। फ्रेंड्स इसका आंसर है अलवर, ठीक है। अलवर में मूसी महारानी की छतरी स्थित है और इस छतरी की विशेषता यह है कि लाल बालू के पत्थर से इसका ये निर्माण किया गया था, ठीक है। और इसमें जो ऊपर बना हुआ भाग है वो हाथी के आकार का बना हुआ था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, चौरासी खम्भों की छतरी स्थित है। चौरासी खम्भों की छतरी कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है सवाई माधोपुर में, नंबर दो है बूंदी में, नंबर तीन है झालावाड़ में और नंबर डी है कोटा में। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है बूंदी में। बूंदी में चौरासी खम्भों की छतरी स्थित है। अगला प्रश्न है, Rajasthan में किस शहर को बावड़ियों का शहर कहा जाता है? पहला ऑप्शन है अजमेर को, दूसरा ऑप्शन है बूंदी को, तीसरा ऑप्शन है झालावाड़ को और चौथा ऑप्शन है कोटा को। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है बूंदी। बूंदी को Rajasthan में किसी एक शहर को बावड़ियों के नाम से जाना जाता है। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है बूंदी, ठीक है। फ्रेंड्स इसका आंसर है बूंदी। बूंदी को बावड़ियों का शहर कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ऐतिहासिक पोथी खाना कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन एक है जयपुर में, ऑप्शन बी है अलवर में, ऑप्शन सी है उदयपुर में और ऑप्शन डी है जोधपुर में।
तो फ्रेंड्स इसका आंसर है जयपुर में। ठीक है, ऐतिहासिक पोथी खाना जयपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, दूध बावड़ी कहाँ पर स्थित है? ठीक है, यह है दूध बावड़ी। ऑप्शन एक है रतनगढ़ में, नंबर दो है चित्तौड़गढ़ में, नंबर तीन है माउंट आबू में और नंबर डी है झुंझुनू में। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है माउंट आबू में। माउंट आबू में दूध बावड़ी स्थित है। अगला क्वेश्चन है, अजमेर नगर का संस्थापक कौन था? अजमेर नगर का संस्थापक कौन था? पहला ऑप्शन है अरुण राज, दूसरा ऑप्शन है अजय राज, तीसरा ऑप्शन है अजय पाल और चौथा ऑप्शन है सोमेश्वर। तो फ्रेंड्स इसका तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन है अजय राज। अजय राज ने अजमेर नगर की स्थापना की थी। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइए। आप अच्छे से पढ़ाई करिए और अपना ख्याल रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।